नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ वक्ता। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar ji. Doctor साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। Delhi High Court ने Kejriwal को फिर लगाई फटकार, पूछा कब खत्म होगा दिल्ली का oxygen संकट। Kejriwal सरकार ने मांगी सेना की मदद। उद्धव गैंग की नई साजिश, राज खोलने वालों को फंसाने की कोशिश। आईपीएस Rashmi Shukla की हाईकोर्ट में अर्जी, Maharashtra सरकार पर गिरफ्तारी की साजिश का आरोप। Maharashtra उपचुनाव में आघाड़ी गैंग को बड़ा झटका, बीजेपी उम्मीदवार ने दर्ज की जीत। शिवसेना और कांग्रेस की मदद के बाद भी NCP नहीं बचा पाई अपनी सीट। Nandigram में ममता की हार पर पूरे बंगाल में संग्राम, सौ से ज्यादा जगहों पर टीएमसी के गुंडों ने मचाया उत्पात। Suvendu Adhikari की गाड़ी पर भी हुआ हमला। कंगाल Pakistan की PoK में नई चाल, लोगों ने विद्रोह की आवाज बुलंद की तो विकास के विशेष पैकेज का किया झूठा ऐलान। पहली खबर में बात करेंगे Kejriwal की नौटंकी पर। Delhi High Court ने एक बार फिर कोरोना मामले पर सुनवाई करते हुए Kejriwal सरकार को कड़ी फटकार लगाई और पूछा कि कब दिल्ली के अस्पतालों में oxygen और दवाओं की किल्लत दूर होगी। लगातार लोग मर रहे हैं, आंकड़े बढ़ रहे हैं और सरकार लापरवाही बरत रही है। जिसके बाद Kejriwal सरकार ने रोना रोते हुए अपने हाथ खड़े कर दिए और कहा कि हमने सेना की मदद मांगी है। डॉक्टर साहब, इसका मतलब तो ये निकाला जाए कि Kejriwal से कुछ नहीं हो पाया, अब दिल्ली को सेना ही संभालेगी।
देखिए, ये Kejriwal साहब और उनकी जो सरकार है वो कोर्ट में आंख मिचौली खेल रही है। पिछली बार हाई कोर्ट ने पूछा था कि भाई अगर इंतजाम नहीं हो पा रहे हैं तो आपने क्या सेना की मदद मांगी? और आज सुनवाई से ठीक पहले अचानक से खबर आती है, मनीष सिसोदिया वो वैक्सीनेशन सेंटर पे गए हुए थे देखभाल करने के लिए कि किस तरह का वैक्सीनेशन प्रोग्राम चल रहा है, और उस दौरान जब उनसे पूछा गया कि भाई हाई कोर्ट ने जो है इस तरह की बात की है, तो उन्होंने कह दिया कि हम आ, आर्मी से हम मदद मांग लेंगे, हमने राजनाथ सिंह को चिट्ठी लिखी है और सब जगह ये खबर फैल गई। तो पिछली बार कोर्ट ने डांट लगाई कि भाई आप आर्मी की मदद क्यों नहीं ले लेते, तो आज ये आर्मी की चिट्ठी देकर के कि भाई हमने गृह डिफेंस मिनिस्टर को हमने चिट्ठी लिख दी है और ये बहाना लेकर के ये पहुंच गए। अरे भाई दिल्ली को oxygen चाहिए, दवाई चाहिए, ये कहाँ है भाई वो तुम्हारी कस्में कि भाई हम भ्रष्टाचार नहीं होने देंगे। लोगों की जान जा रही है और भ्रष्टाचार में ये पूरा का पूरा सिस्टम लिप्त है।
चाहे हॉस्पिटल में बेड लेना हो तो उसके लिए पैसे चाहिए, oxygen लेना हो उसके लिए ब्लैक, ब्लैक मार्केट से खरीदना पड़ता है, दवाई के लिए, इंजेक्शन के लिए, हर जगह तो ये पूरा सिस्टम चरमरा गया है। और ये खुद को एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर बताता है। इसी बात पे जो है लोगों को टोपी पहना करके इसने चुनाव जीती थी और अभी वो सिर्फ और सिर्फ एड बनाने के काम में जुटा हुआ था। अब देखिए पिछले जब से एक तारीख आया है तब से एड्स बंद हो गए, करार एक तारीख तक का था, इतनी फजीयत हुई तो वो एड का काम तो कम हो गया है। लेकिन एक सवाल तो जरूर पूछा जाना चाहिए Kejriwal से कि Kejriwal साहब ने दो सप्ताह पहले वो किस हिसाब से वो एड बनाया था जिसमें उन्होंने ये कहा था, और एक दो टेलीविजन चैनल के ऊपर इंटरव्यू के दौरान भी उन्होंने इस बात को बड़े ही जिसको कह सकते हैं कि दावे के साथ उन्होंने कहा था कि बहुत सारे राज्यों में तो oxygen की कमी है, लेकिन हमने अपनी पूरी व्यवस्था कर ली है, ये oxygen आएगा उसके लिए कंटेनर चाहिए, उसकी व्यवस्था Kejriwal नहीं कर पाए, इसलिए दिल्ली के अंदर oxygen की कमी की वजह से लोगों की मौत हो रही है। और बाकी ये जो आंकड़े हैं कि यहाँ इतनी की ज़रूरत है, इतनी मिल रही है, इतना डेफिसिट मिल रहा है, यहाँ हम लोगों को नहीं पहुँचाया जा रहा है, ऐसी कोई परेशानी नहीं है। अगर आपके पास कंटेनर है तो oxygen मिलेगा, और अगर कंटेनर नहीं है तो oxygen आप कहाँ से लेकर के आओगे? ये बात हकीकत है जिसे अरविंद Kejriwal और उनके मंत्री और उनके जो प्रचार विभाग का जो पूरा तंत्र है, इस कमी को छिपाने में बैठा हुआ है।
जी डॉक्टर साहब, अब बात करेंगे उद्धव सरकार की साजिशों की। उद्धव ठाकरे की अगुवाई वाली सरकार आजकल उन लोगों को निपटाने में लगी है जिन्होंने उनके काले कारनामों को उजागर करने की कोशिश की है। परमबीर पर केस ठोकने के बाद अब उद्धव सरकार आईपीएस Rashmi Shukla के पीछे पड़ गई है। दरअसल Rashmi Shukla ने तेलंगाना हाईकोर्ट में एक अर्जी दी है और कहा है कि Phone Tapping Case में उद्धव सरकार उनकी गिरफ्तारी की कोशिश कर रही है, जिससे उन्हें राहत दी जाए। इस बीच सूत्रों के हवाले से ये भी खबर आई है कि सचिन वाजे और रियाज काजी को डिसमिस करने का पेपर वर्क तैयार कर लिया गया है और जल्द ही इन्हें बर्खास्त किया जाएगा। डॉक्टर साहब, उद्धव ठाकरे अपनी कुर्सी बचाने के लिए और क्या-क्या करेंगे?
देखिए, ये जो खबर आई है कि काजी और सचिन वाजे के को डिसमिस करने के लिए लेटर तैयार किया जा रहा है, भाई उनकी तो किस्मत तय हो गई है, वो मर्डर केस में अंदर गए हैं और वो भी इस तरह का जो सिचुएशन है उसमें तो फांसी की सजा होगी, ज्यादा कम से कम उम्र कैद तो होगा ही। तो आप उसे डिसमिस करें या ना करें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता अब, क्योंकि आप इन जैसे दैत्यों को डिफेंड करने में अपनी सारी ताकत आपने लगा दी थी। इसलिए अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। You have lost your chance. और अब जब Rashmi Shukla के खिलाफ ये जो पूरी कार्रवाई चल रही है, उनके खिलाफ दो कार्रवाई चल रही है। एक वो कि आपने गलत तरीके से, इलीगल तरीके से लोगों के फोन टैप किए। Rashmi Shukla उद्धव ठाकरे सरकार के तहत ही, मतलब कुछ महीने पहले तक वो Maharashtra सरकार की जो इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट है उसकी वो हेड कर रही थी, वो उसकी सबसे टॉप मोस्ट ऑफिशियल थी और उन्होंने जो भी कुछ किया है एक अधिकारी के रूप में अपने दायित्व का निर्वाह किया है। लेकिन उनकी ही रिपोर्ट की वजह से अनिल देशमुख समेत और भी कई सारे ये अघाड़ी सरकार के नेता फंसने वाले हैं। तो उनको कैसे शांत किया जाए, कैसे उनको सबक सिखाया जाए, इसके लिए ये साजिश रची जा रही है। और उनसे पूछताछ के लिए उन्हें साइबर सेल मुंबई बुलाया गया है। वो फिलहाल हैदराबाद में डीजी सीआरपीएफ के रूप में काम कर रही हैं। तो वो वहां पे हाईकोर्ट में गई कि भाई उद्धव सरकार मुझे गिरफ्तार करने के बहाने मुझे वहां मुंबई बुलाया जा रहा है, कोरोना का वक्त है और मैं जा नहीं सकती। तो हमने पहले ही जब पिछली बार जब मुझे बुलाया गया था तो मैंने कहा था कि अपने क्वेश्चनायर आप भेज दें, लेकिन उससे भी बात नहीं बनी। तो उन्होंने फिर आज मुझे बुलाया तो मुझे राहत दे कादर, तो मुझे किस लिए बुलाया जा रहा है वो एफआईआर की कॉपी भी दे और क्या चार्जेस हमारे ऊपर लगे हैं, जो क्वेश्चन जो पूछना वो चाहते हैं वो हमें दे। मैं एक रिस्पॉन्सिबल अधिकारी हूं और आप हमसे जो सवाल करेंगे मैं उसकी उसका जवाब दे दूंगी। तो ये मसला वो कोर्ट में जाकर के पहुंचा है। मतलब बिल्कुल साफ है कि उद्धव ठाकरे सरकार उन सब लोगों के खिलाफ सीधी कार्रवाई करने में विश्वास रखती है, बदले की कार्रवाई करने में विश्वास रखती है, जो कोई भी इनके खिलाफ कोई एक शब्द बोलता है।
जी डॉक्टर साहब, अब बात Maharashtra के महाअघाड़ी गैंग की महाशिकस्त की। Maharashtra उपचुनाव में सत्ताधारी महाविकास अघाड़ी को बड़ा झटका लगा है। सोलापुर जिले की पंढरपुर मंगलवेड़ा विधानसभा सीट पर हुए उपचुनाव में BJP ने जीत दर्ज की, जबकि शिवसेना, NCP और कांग्रेस तीनों मिलकर चुनाव लड़ रहे थे। फिर भी तीनों की ताकत BJP को मात नहीं दे पाई। डॉक्टर साहब, अब तो जनता ने भी उद्धव गैंग को हार का सर्टिफिकेट दे दिया है कि वो उन्हें पसंद नहीं कर रही है।
देखिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चुनाव है, क्योंकि जो पिछले चुनाव के बाद जिस तरीके से शिवसेना और BJP मिलकर चुनाव लड़ी थी, रिजल्ट आने के बाद शिवसेना ने दगाबाजी किया, जिन लोगों के खिलाफ ये चुनाव लड़ रहे थे उन्हीं के साथ हाथ मिलाकर के इन्होंने सरकार बना ली। अब पहली बार ऐसा हो रहा था कि जब Maharashtra के इतिहास में ये तीनों अलग-अलग साइज के, अलग-अलग विचारधारा के जो तीन अलग-अलग जो पहिए हैं अघाड़ी सरकार के, ये लोग मिलजुल करके चुनाव लड़ रहे थे। किसके खिलाफ? भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ। एक तरफ तीन पार्टी, एक तरफ BJP. और इन लोगों को ये मुगालता, इन लोगों के दिमाग में ये जो एक सो कह सकते हैं कि कंफ्यूजन है कि भाई ये तीन पार्टी अगर हम लोग एक साथ लड़ लेते हैं तो हमें कहीं भी बीजेपी से कोई डरने की बात नहीं है, हम हारेंगे नहीं। अब हुआ ये कि वहां पे ये NCP का गढ़ है, ये पंढरपुर जगह है सोलापुर में, और वहां पे जो एमएलए साहब थे उनकी कोरोना की वजह से डेथ हो गई पिछले साल। तो इस बार उनको बेट, उनके बेटे के साथ ये NCP सामने आई, साथ में कांग्रेस पार्टी और शिवसेना, इन तीनों ने वहां पे दम लगा दिया। सारे बड़े लीडर वहां पे कैंप, कैंप किए, वहां प्रचार के लिए गए, क्योंकि ये एक लिटमस टेस्ट था इस सरकार के लिए। और इधर से बीजेपी के प्रचार के लिए भी छह सात रैलियां देवेंद्र फडणवीस ने किया। देवेंद्र फडणवीस ने साफ साफ उसमें भी यह भी कहा था कि वक्त आने पे इस सरकार को हम गिराएंगे, ये सरकार ज्यादा दिन तक चलेगी नहीं। और मतलब आप समझिए कि स्टेक कितना हाई हो गया कि सारे लीडर वहां जाकर के, क्योंकि उससे वो मैसेज आता। आप देखिए लेफ्ट लिबरल कबाल, ये जो सोशल मीडिया में भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जो अफवाह फैलाने वाला जो गैंग है, उस रिजल्ट के बारे में बातचीत ही नहीं कर रहा। और जो तथाकथित जो गोदी मीडिया, उनको इतनी अकल नहीं है कि किस तरह से इस केस को जो है आप लोगों तक पहुंचा सकते हैं। अब ये शिकस्त अपने आप में बताता है कि भारतीय जनता पार्टी की ये कोई बहुत बड़ी जीत नहीं है। ये दरअसल लोगों के अंदर इस सरकार की काली करतूतों की वजह से जो गुस्सा पैदा है उसका ये नतीजा है। और आपने सही कहा कि उद्धव ठाकरे सरकार Maharashtra की अब तक की सबसे अनपॉपुलर सरकार है। उसके कई सारे कारण हैं, जिसमें से एक बड़ा कारण इस कोरोना का मिसहैंडलिंग है, दूसरा ये वसूली गैंग है, तीसरा कि जिस तरह से आप पत्रकारों के खिलाफ आप कार्रवाई कर रहे थे, जिस तरीके से आपने कंगना रनौत के घर के ऊपर बुलडोजर चला दिया, तो ये एक उसको कह सकते हैं कि जो फासिस्ट रिजीम जो Maharashtra के ऊपर है उसके खिलाफ ये फैसला आया है।
जी डॉक्टर साहब, अब बात बंगाल की। बंगाल में बेशक टीएमसी की जीत हुई, लेकिन ममता नंदीग्राम हार गई। ये हार ममता के साथ साथ उनके गुर्गे भी पचा नहीं पा रहे हैं और अब इसी हार का बदला ले रहे हैं। टीएमसी के गुंडों ने पिछले 24 घंटे में 100 से ज्यादा जगहों पर भयंकर उत्पात मचाया है। नंदीग्राम में बीजेपी के दफ्तर में जमकर तोड़फोड़ की गई और फिर उसे आग के हवाले कर दिया गया। वहीं टीएमसी के गुंडों ने हल्दिया में Suvendu Adhikari की गाड़ी पर भी हमला किया। कूच बिहार इलाके में बीजेपी कार्यकर्ता पर गोली चला दी। टीएमसी की इस बेलगाम हिंसा में 4 लोगों की मौत भी हो गई। डॉक्टर साहब, ये तो दीदी का गुंडा राज रिटर्न्स है।
देखिए, तो गुंडा राज है ही, Mamata banerjee की राजनीति का स्टाइल है। कहाँ है वो सब लोग? आइडिया ऑफ India वाला गैंग जो है कि इंक्लूसिव राजनीति, हिंदू फासिज्म से डर लग रहा था, ये कौन से फासिज्म है? क्या आप अपने पॉलिटिकल अपोनेंट को ही बिल्कुल मरवा देंगे आप?
छोटे छोटे गांव में BJP के घर के ऊपर जो है वो लोग बम मार रहे हैं, सैकड़ों की भीड़ में जाते हैं, घर को तोड़ रहे हैं। वीडियोस आप सोशल मीडिया में आप ढूंढेंगे मिल जाएगा आपको सैकड़ों वीडियोस इस तरह के। पूरे बंगाल से यह खबर आ रही है। और सबसे आश्चर्य वाली बात यह है कि Mamata banerjee एक बार भी इस तरह की खबरों के आने के बाद एक बार भी उन्होंने ये नहीं कहा कि कोई कानून जो है कि चुनाव खत्म हो गया, जो हारे हैं वो भी अपने हैं, जो जीते हैं वो अपने हैं, पूरा बंगाल एक साथ मिलकर हम लोग विकास का काम करेंगे, जो वादा हमने किया उसको हम पूरा करेंगे, कहीं वायलेंस नहीं होना चाहिए। जीत के साथ आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ती है, जितनी बड़ी जीत उतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी। लेकिन Mamata banerjee दिल और दिमाग और अपनी राजनीति में तो बिल्कुल एक लिलीपुटियन सिद्ध हो रही है। जिस तरीके से बंगाल के अंदर हिंसा भड़क रही है, पॉलिटिकल मर्डर्स हो रहे हैं, जिस तरह से तृणमूल के गुंडे वहां पे आतंक मचा रखा है पूरे बंगाल के अंदर, वो इस बात का संकेत है कि बंगाल की जनता से एक बहुत बड़ी भूल हो गई है। बंगाल में बंगाल के लोगों ने ही अपने हाथों से, अपने वोटों से बंगाल को नरक बनाने का काम किया है। अगर ये हिंसा नहीं रुकती है तो बंगाल जहन्नुम बन जाएगा।
जी डॉक्टर साहब, आखिरी खबर पाकिस्तान से। एक तरफ तो पाकिस्तान कंगाली झेल रहा है और दूसरी तरफ PoK में बढ़ते असंतोष को रोकने के लिए Imran khan झूठे वादों का ऐलान कर रहे हैं। Imran khan ने गिलगिट और बाल्टिस्तान में विकास के लिए 370 अरब रुपए के पैकेज की घोषणा कर दी है। डॉक्टर साहब, जिस पाकिस्तान के पास दो हफ्ते का गेहूं नहीं बचा है, वो PoK को special package कहां से ला कर देगा?
देखिए, Imran khan को देख के मुझे उस नई नवेली दुल्हन के बारे में समझ में आता है जो कभी जीवन में साड़ी नहीं पहनी हो और शादी के बाद पहन के उनको ससुराल जाना होता है, तो कभी मालूम चलता है कि पल्लू सड़क गया तो कभी कुछ और, कभी वो बिल्कुल अनबैलेंस हो जाता है। तो Imran khan ने पाकिस्तान के साथ यही किया है, ये डींगे हाँक करके तो पहुंच गया, मुख्य प्रधानमंत्री बन गया, लेकिन इतनी सारी इसने घोषणाएं कर दी कि अभी हालत ये है कि कोरोना इंजेक्शन खरीदने के लिए पैसे नहीं है, इसके पास गेहूं खरीदने के लिए पैसे नहीं है। तीन सप्ताह के बाद पाकिस्तान के लोग मिट्टी खाएंगे या जहर पिएंगे, ये भी उनको समझ में नहीं आ रहा। अब ये अब अचानक से PoK को कि चुके, अब आप बात समझिए कि ऐसा ऐलान उसने क्यों किया।
क्योंकि जिस तरीके से जम्मू कश्मीर जो भारत का अभिन्न हिस्सा है, जो भारत के अंदर है, वहां जिस तरीके से डेवलपमेंट हो रही है, जिस तरह से गांव-गांव में गैस का चूल्हा पहुंचा है, जिस तरह से वहां पे घर-घर में बिजली पहुंची है, जिस तरीके से वहां पे डेमोक्रेसी को ग्रास रूट लेवल पे मजबूत किया जा रहा है, जिस तरीके से हर कश्मीरी को वहां पे हेल्थ इंश्योरेंस का फायदा मिल रहा है, ये तो आपस में रिश्तेदार हैं। इस पार की खबर उस पार, उस पार की खबर इस पार आती ही है। तो वो असंतोष फैलने का कारण ये भी है कि जब उनको समझ में आता है कि हम तो इस्लाम के नाम पे मुसलमान होने की वजह से इस Pakistan के साथ हम लोग तो आ गए, लेकिन उधर देखो वहां पे जिसको आप कहते हो भाई हिंदू फासिस्ट है, उसकी रिजीम वहां पे इतना सारा व्यवस्था कर रही है, तो हमने तो Pakistan में आकर के गड़बड़ कर दी। तो उस डिसकंटेंट को शांत करने के लिए इस भिखारी Imran khan ने 350 अरब अभी Pakistan की आर्मी को दे, दे, दे दिया जाए तो 15 दिन के अंदर ये लूट खसोट के खा जाए। ये PoK के लोगों को राहत क्या देंगे? तो ये सारी चीजें हैं। Pakistan दरअसल हिंदुस्तान के साथ कंपटीशन करते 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 अपने आप को गर्त में डाल चुका है। वहाँ के जो पॉलिटिशियन हैं, वहाँ जो लोग, जो ओपिनियन मेकर्स हैं, वहाँ जो सरकार चलाने वाले लोग हैं, जिस दिन उनको ये बात समझ में आएगी कि हिंदुस्तान और Pakistan का कोई मुकाबला नहीं है, Pakistan एक बेहतर देश बन जाएगा।
डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद इतनी सटीक और बेहतरीन जानकारी देने के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश विदेश और बाकी की खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।